हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कढ़ाई वाले कुर्ते की कटिंग करना, निशान लगाना और किस तरीके से इसमें से हमें बाजू के लिए कपड़ा बचाना है, वो सब मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो ये आगे वाला परत है हमारा कढ़ाई का है, इसको मैंने अलग कर दिया और ये है हमारा पीछे वाला परत, तो इसको मैंने बीच में से कटिंग करके अलग अलग कर दिया है। तो इनमें निशान अलग अलग ही लगेंगे फ्रेंड्स, कढ़ाई वाले कुर्ते में इस तरीके से ही निशान लगाए जाते हैं अलग अलग करके ही। तो ये देखिएगा इसको हमें किस तरीके से इसके गले को फोल्ड करके कटिंग करना होता है, ये देख सकते हो आप। इसको बीच में से ऐसे करके फोल्ड करना और ये जो इसकी कढ़ाई है इनको बराबर रखना है। ये कढ़ाई जो है इसकी, इसको बराबर करके आप चाहो तो पिन से इसे सेट कर लीजिएगा, इधर उधर ये हमारा कपड़ा ना सरके। साइडों में चाहे कितना भी ऊंचा नीचा हो, लेकिन गले की कढ़ाई पे से इसको एकदम से बराबर रखना है और आप इसे पिन से सेट कर सकते हो। तो हम निशान लगाएंगे पीछे वाले परत में, क्योंकि ये प्लेन है तो आपको निशान आराम से दिखाई दे जाएंगे। तो इसको ये देखिएगा मैंने ऐसे बिछाना है, ये डबल है अभी, तो इसकी चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा लग रही है, तो इसकी चौड़ाई को कम करेंगे हम और बाजू के लिए इसमें से कपड़ा बचाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है, अगर कढ़ाई वाला आपका कुर्ता है तो आगे वाले को कटिंग करके अलग कर दीजिए, पीछे वाले की कटिंग बाद में करेंगे तो उसी में से आपको बाजू के लिए कपड़ा बचाना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये देखिएगा मैंने इसको कुछ इस तरीके से फोल्ड किया है और साइड में से कपड़ा बचा दिया है मैंने। ये देखिएगा साइड में हमारा बाजू के लिए कपड़ा काफ़ी बच गया है। तो जितनी भी हमारे कुर्ते की फिटिंग है ना फ्रेंड्स, उससे हमें कम से कम ढाई तीन इंच एक्स्ट्रा कपड़े को बिछा लेना है, जो हमारा मार्जिन में काम आएगा। तो मैंने ऐसे ही इसको बिछा लिया है। और अब ये जो भी हमारा कुर्ता है, हम इसकी हमें फिटिंग का नाप ले लेना है। आपका जो भी फिटिंग का कपड़ा कुर्ता हो उसका नाप ले लीजिएगा। मैंने इसका नाप लेके लिख लिया है और अब मैं निशान लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स इसके जो तीरे का नाप है वो था सात इंच, यहाँ पर मैंने सात इंच पर निशान लगा दिया है। और इसके आर्म होल का जो नाप है वो भी हमारा सात इंच ही है फ्रेंड्स, ये मैंने सात पर निशान लगा दिया है। और चेस्ट की फिटिंग का नाप लेंगे, वो हमारी साढ़े नौ इंच है, तो इसमें थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा लेके चलेंगे, तो मैं इसे करीब दस इंच ही लूँगी, क्योंकि ब्लाउज की फिटिंग तो ठीक रहती है, लेकिन कुर्ते की फिटिंग इतनी ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए, उससे थोड़ी सी बढ़ाकर आधा इंच लेनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने दस इंच पर निशान लगाया है, दो इंच मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया है। और आर्म आर्म होल में हमने लगाया है एक इंच का निशान और इसमें इस तरीके से गुलाई का शेप दे देना है। तो ये हमारा आर्म होल तैयार हो गया है फ्रेंड्स, ये देखिएगा इस तरीके से। और यहाँ पर फ्रेंड्स हम गले का निशान लगाएँगे कुर्ते के आगे वाले परत के हिसाब से, जो हमारे गले में कढ़ाई दे रखी है। तो इसको हम नाप के देख लेंगे। तो ये है करीब हमारी साढ़े तीन इंच इसकी चौड़ाई, लेकिन तीन इंच लेनी है, आधा इंच हमें इसका छोड़ना है कपड़ा आगे वाले गले में। तो हमें आधा इंच छोड़ करके, क्योंकि ये हमारा और भी पट्टी जोड़ेंगे तो उसमें ये हमें छोड़ना पड़ेगा, तो ये हमारा अंदर को फोल्ड हो जाएगा। तो गले में यहाँ पर मैंने तीन इंच पर निशान लगा दिया है और आगे के गले की आपको कुर्ते की कढ़ाई के हिसाब से रखनी है लंबाई और पीछे के में आप अपने हिसाब से रखते, रख सकते हैं, आपको जितना डीप गला रखना है। तो यहाँ पर मैंने सात, साढ़े सात इंच ले लिया है पीछे का गला। और यहाँ पर ये देखिएगा, ये जो हमारा तीरा है इसमें थोड़ा सा आर्म होल की तरफ थोड़ा सा झुकाव देना है आधे इंच का, इस तरीके से ये देखिएगा। तो ऊपर के निशान हमारे लग करके तैयार हो गए हैं और अब हम कमर का नाप लेंगे। तो कमर आपकी फ्रेंड्स ऊपर से जब नीचे की तरफ नापोगे आपकी तेरह इंच, चौदह इंच या बारह इंच जितने पर बैठ रही है लगा दीजिए। यहाँ पर मैंने साढ़े तेरह इंच पर निशान लगा दिया है और इसकी फिटिंग का निशान लगाएँगे हम। तो फिटिंग है इसकी आठ इंच फ्रेंड्स। अब ऊपर से नीचे की तरफ हम बीस इंच पर नापेंगे, वो हमारा होगा हिप का नाप। तो उसका निशान मैंने लगा दिया है बीस पर और इसकी फिटिंग है फ्रेंड्स दस इंच। तो ये मैंने दस पर निशान लगा दिया है। ये हिप का हमारा निशान फिटिंग का है दस। और ये देखिएगा, इनको हम आपस में इस तरीके से मिला देंगे जिससे कि पता रहेगा ये हमारा हिप का निशान है और ये वाला हमारा कमर का है और ऊपर हमारा चेस्ट का। अब इन निशानों को आपस में मिलाना है। ये देखिएगा, इस तरीके से इनको मिलाएंगे। ये यहाँ से यहाँ इसको मिला देना और ऊपर वाले निशान को बीच वाले पे मिला देना। तो ये हो गया हमारा फिटिंग वाला निशान फ्रेंड्स। इस पर आएगी हमारी सिलाई, जो एक बार में ही हमारी बराबर फिटिंग बैठ जाएगी। और उसके बाद हमें इसमें मार्जिन का दो दो इंच का निशान लगा देना है। तो मार्जिन आप अपने हिसाब से रख सकते हो, डेढ़ इंच, दो इंच या आप एक इंच भी रख सकते हो, लेकिन मैं हर कपड़े में जब भी कटिंग करती हूँ मैं दो इंच ही मार्जिन लेती हूँ। अगर कपड़ा ज़्यादा ही कम है तो कम लेती हूँ, लेकिन मैं दो इंच मार्जिन लेती हूँ। तो ये मैंने निशान लगा दिया है मार्जिन का भी। और अब हम नीचे के घेरे का नाप लेंगे। तो नीचे का घेरा भी हम ये देखिएगा इस तरीके से नापेंगे। तो नीचे का घेरा हम लेंगे यहाँ पर ये सवा दस या साढ़े दस के करीब ले लेते हैं हम, लेकिन दस ही बैठ रहा था, थोड़ा सा हमने एक्स्ट्रा ले लिया है। और यहाँ पर मार्जिन भी ले लिया है हमने। और अब ये जो ऊपर वाले निशानों को नीचे वाले निशानों को दोनों को मिला देना है।
स्केल से मिला दीजिए या फिर आप इंची टेप से। तो ये मैंने दोनों निशानों को मिला दिया है इस तरीके से। ये देखिए कुर्ते के निशान हमारे ऐसे लग करके ये तैयार हुए हैं। अब इनकी हमें कटिंग करनी है। बस ये बाहर वाले निशानों से कटिंग इनकी कर देनी है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको निशान ज़रूर समझ में आए होंगे। तो मैंने कटिंग कर दी है, ये देखिएगा कुछ इस तरीके से कुर्ते की कटिंग हमारी होकर के तैयार हो गई। तो फ्रेंड्स ये कुर्ता काफ़ी लॉन्ग है, काफ़ी लंबा है कुर्ता ये हमारा। तो यहाँ पर ये हमारा बाजू के लिए कपड़ा बच गया है, अच्छा खासा कपड़ा हमारा बच गया है, ये देखिएगा। इसमें से हमारी बाजू निकल जाएँगी। लंबाई थोड़ी सी कम बैठेगी तो हम उसमें जोड़ लगाएँगे तो हमारी बाजू तैयार हो जाएँगी। अब हम आगे वाले परत को ले लेते हैं। इस तरीके से इसको बिछा लेना है हमें अच्छे से सेट करके। बस आपको ध्यान यही रखना है कि जो कढ़ाई है बराबर आनी चाहिए। और अब ये पीछे वाले परत को इसके ऊपर रखेंगे हम इस तरीके से। अच्छे से सेट करके रख लेना है इसे, कहीं से हमारा ऊपर नीचे ये बेकार टेढ़ा मेढ़ा ना हो। इसको अच्छे से बिछाने के बाद और इसे चाहे तो आप निशान लगा लीजिए, चाहे इसे बिछा कर है ऐसे ही इसकी कटिंग कर लीजिए। तो मैंने अच्छे तरीके से इसको बिछा दिया है और अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। तो फ्रेंड्स मैंने चैनल पर इससे पहले प्लाजो की वीडियो भी डाली हुई है, घेरदार प्लाजो, तो आप उसको भी देख सकते हो मेरे चैनल पर जा कर के। बहुत ही आसान तरीके से मैंने घेरदार प्लाजो की कटिंग बताई है और सिलाई एक ही वीडियो में बताई है, तो आप उसे देख सकते हो। इसी के साथ का वो प्लाजो है। तो ये देखिएगा मैंने इसकी कटिंग कर दी है। तो कटिंग करने के बाद ये जो है निशान हमारे लगे हुए हैं, तो इन निशानों को लगा लेंगे हम इसी के ऊपर इस तरीके से रख करके। तो अब इसे आपस में निशानों को मिला देंगे। ये देखिएगा तो ये हमारे आगे वाले परत में भी बराबर निशान आ गए हैं, तो इन निशानों को हम नीचे तक मिला देंगे। तो आगे वाले परत में भी हमारे निशान लग करके तैयार हो चुके हैं। देखिए इस तरीके से। और ये जो निशान है हमारे हैं, यहाँ पर आप चाहो तो छोटा-छोटा कट भी लगा सकते हो, जिससे कि आपको अच्छे से पता रहे। ये देखिए यहाँ से हमें अंदर वाली सिलाई लेनी है। तो अब हम इसके आर्म होल में ये देखिएगा निशान लगाएंगे। ये आगे वाले परत में ही निशान लगाए जाते हैं फ्रेंड्स। इस तरीके से आर्म होल में हम ये छटाई लगाएंगे। निशान लगाने के बाद इसकी हम कटिंग कर देंगे इस तरीके से। तो इसकी हमने कटिंग कर दी है, ये देखिएगा आगे वाले परत में ही इसकी कटिंग करनी है। और अब इसके गले में निशान लगाएंगे हम। तो गले को पहले हम इस तरीके से ये देखिएगा खोल लेते हैं और आधा आधा इंच इसमें हम ये मार्जिन छोड़ेंगे इस तरीके से। ये देखिएगा निशान लगा करके और इसकी हम कटिंग कर लेंगे।
तो जितना हमने ये कपड़ा छोड़ा है, ये हमारा सिलाई में आ जाएगा। मैंने इसकी कटिंग कर दी है तो ये हमारा सिलाई में आ जाएगा जब हम इसमें और भी पट्टी जोड़ेंगे। तो हमने आगे वाले गले की कटिंग कर दी है तो अब हम बाजू की कटिंग करेंगे। ये हमारा जो कपड़ा बचा था तो इसकी लंबाई का नाप लेंगे बाजू का। तो बाजू की लंबाई थोड़ी सी इसकी कम है फ्रेंड्स तो इसमें हम जोड़ लगा करके तैयार करेंगे। और चौड़ाई इसकी नापेंगे तो फ्रेंड्स हमें करीब नौ इंच चाहिए तो इसकी चौड़ाई भी थोड़ी सी फालतू ही है। तो चौड़ाई को भी हम पूरा ही ले रहे हैं अभी। तो इसके आर्म होल की ये देखिएगा निशान लगाएँगे, तीन इंच पर मैं इसका आर्म होल का निशान लगा रही हूँ। और ऊपर से हम बिल्कुल सीधा लेंगे दो इंच एक निशान इस तरीके से। आप चाहो तो इस कपड़े को पहले सीधा कर सकते हो, लेकिन मैं इसकी ऐसे ही निशान लगा करके कटिंग कर देती हूँ। और इस निशान को उस पर ऊपर वाले निशान पर इस तरीके से मिला देना है तो ये हमारे बाजू का आर्म होल हो गया है। अब इसमें छटाई लगानी है आगे वाले हिस्से में ही इस तरीके से, ये देखिएगा जैसे कि आप इसमें देख पा रहे हो, यहाँ से इस तरीके से इसमें गहराई देनी होती है, जैसे मैंने अभी कुर्ते में दी थी उसके आर्म होल में। और नीचे से आपकी जितनी भी फिटिंग है, पाँच है छः है, साढ़े पाँच है तो उतना आप नीचे से गुलाई का निशान लगा दीजिए और दो इंच इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन ले लीजिए। और इन निशानों को मिला देना है। ये हमारा बाहर वाला निशान है, यहाँ से हमारी कटिंग होगी। ये अंदर वाला निशान हमारा फिटिंग का रहेगा, लेकिन इसे एक बार मैं फिटिंग जब निशान लगा करके सिलाई लगाऊँगी, जब इसकी फ्रेंड्स हमें जो जोड़नी है, इस बाजू को हमें जोड़ना है, तब इसमें एक बार नाप करके और मैं फिटिंग का निशान लगा लूँगी। अभी इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। तो मैंने इसकी कटिंग कर दी है, देखिएगा कुछ इस तरीके से। तो ये बाजू हमारी तैयार हो गई है। तो अभी मैं आपको और भी पट्टी कटिंग करना बता देती हूँ फ्रेंड्स। तो मैंने ये कपड़ा ले लिया है और भी पट्टी की हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आगे वाले गले में ही हमें और भी पट्टी को जोड़ना है। और भी पट्टी को हमेशा तिरछा कटिंग किया जाता है। देखिए जैसे कि आप इसमें देख पा रहे हो, करीब इसको आपको एक से डेढ़ इंच की चौड़ाई रखनी है। तो और भी पट्टी हमने दो पट्टियों को कट किया है, ये हमारी काफ़ी है। इस तरीके से इनको जोड़ना है, सीधी हो जाती है इस तरीके से जोड़ने के बाद। तो ये हमारा आगे वाला पर तैयार है, ये पीछे वाला पर तैयार हो गया है और यहाँ पर हमारी ये बाजू तैयार है। और इसमें हम इस तरीके हमारा कपड़ा जो बचा है इसमें से हम जोड़ लगाएंगे, बाजू की वीडियो भी हमारी आ जाएगी। इसके बाद हमारे गले की वीडियो आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा।